सज्जनता, सरलता और विद्वता की प्रतिमूर्ति माननीय नमस्कार आदरणीय। अकेले कैसे खुश रह सकते हैं? बहुत से लोग ऐसे हैं इस दुनिया में जो अकेले रहते हैं, जिनके पास कोई बात करने के लिए नहीं है, उनका जीवन बहुत अकेला है, अकेलेपन में रहते हैं। तो ऐसे में कैसे खुश रहें, डिप्रेशन एंजाइटी से कैसे अपने को रोकें? तो अकेले खुश रहने में बाहर की चीज़ों के साथ साथ आपके अंदर की अंतरात्मा, आत्ममूल्य और संतोष की भावना, ये बहुत बड़ा सहयोग करती हैं। बाहर की चीज़ें तो आपको खुश करती हैं, अगर आप अंदर से संतोष की भावना, आपकी आत, आत्ममूल में संतोष की भावना अगर शामिल हो जाती है या उसको विकसित कर लेते हैं, तो आप देखिए कि आप अकेले भी खुश रह सकते हैं। इसमें आपके शौक हो सकते हैं, जो भी आपकी हॉबीज़ हैं, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित कर सकते हैं आप, आत्म देखभाल का अभ्यास कर सकते हैं, अपने सेल्फ को कैसे देखें, कैसे अपने आप का देखभाल करें, अपने स्वास्थ्य का देखभाल करें। आपके शौक क्या है, जैसे गिटार बजाना आपका शौक है तो उसमें आप अपने आप को व्यस्त रख सकते हैं। आपके व्यक्तिगत लक्ष्य कुछ निर्धारित कर सकते हैं, जहाँ आपको जीवन में अपने पहुँचना है तो उसको लक्ष्य को निर्धारित करो, उसके लिए क्या-क्या करना है उसके ब्लू पॉइंट आप नोट कर लीजिए, उनको एक-एक करके क्रैक करिए। देखिए, एक सिस्टम बनाएंगे जब आप, तो देखेंगे कि चीज़ें धीरे-धीरे सुधरने लगती हैं और अच्छी होने लगती हैं और जो आप चाहते हैं उस तरफ बढ़ने लगते हैं। अगर जीवन का एक लक्ष्य मिल जाता है तो आप अकेले भी खुश रह सकते हैं। इसके अतिरिक्त सकारात्मक मानसिकता आपको हमेशा बनाए रखनी होगी, पॉजिटिविटी आपको हमेशा पॉजिटिव माइंडसेट रखना होगा। नकारात्मक विचार आते हैं उनको चुनौती देनी होगी, उनसे दूर रहना होगा, उनसे दूर रहने की प्रैक्टिस करनी होगी। तो देखेंगे कि ये सब चीज़ें जब आप करेंगे तो आपको अकेलापन लगेगा ही नहीं। आपका जो भी शौक है, जो भी हॉबीज़ है, उसका पीछा करना स्टार्ट कर दीजिए। दूसरों के साथ जुड़ने का प्रयास करिए। जो भी आपके मित्र हैं, जिनके साथ आप काम कर रहे हैं, जहां भी हैं, उनके साथ जुड़ने का प्रयास करिए। उनके पारिवारिक संबंध बनाइए, उनको अपने यहाँ बुलाइए, आप उनके यहाँ जाइए। तो जब इस तरीके की चीज़ें करेंगे तो जो अकेलापन है उससे आप दूर हो जाएंगे। mindfulness पैदा करना होगा, ध्यान योग जैसा टेक्निक्स का अभ्यास कर सकते हैं।
आप अपने विचारों और भावनाओं के बारे में जागरूक रह सकते हैं। ये सब करेंगे तो आप देखेंगे कि खुश रह सकते हैं। ये जीवन अनमोल है, महत्वपूर्ण बात ये जीवन सिर्फ एक है। Thank you.